Hello friends, welcome to my YouTube channel Devender Math classes. देखिए, आज एक अहम Theorem जो पेपर में बहुत बार पूछी जाती है वो डिस्कस करेंगे हम। एक्सरसाइज 6.4 में जब हम करेंगे तो ये Theorem जो है इसका यूज करेंगे। <clears throat> यहाँ पे देखिए Theorem क्या कहती है, किस, क्या है अपने पास, the ratio of the areas of two similar triangles is equal to the square of the ratio of their corresponding sides. देखो क्या कहता है, अपने पास दो ट्रायंगल हैं, टू similar triangles हैं। क्या है, दो similar triangles. दो ट्रायंगल हमने बना ली, एक एबीसी और पी क्यू आर, हमने नाम ले लिया उनको। अब ये दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है, एक गिवन में लिख लेंगे आप, ठीक है। और prove करने में बात करें, अगर जो अपने को prove करना है उसकी बात करें तो यहाँ पे क्या गिवन है अपने पास, अपने पास है, मैं यहाँ लिख लेता हूं, prove क्या करेंगे कि रेशियो, किनका ratio, area of two similar triangles का। देखो area of two similar triangles का, तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हमने ले ली हैं, तो एरिया किसका, area of A B C upon area of P Q R, इनके रेशियो की बात हो रही है। मैंने रेशियो ले लिया है, इनका ratio is equal to, is equal to square of the ratio of their corresponding sides. जो इनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स हैं, कोरस्पॉन्डिंग साइड ए पी की कोरस्पॉन्डिंग क्या है, पी क्यू है। क्या कह रहा है देखो क्वेश्चन, ये समझेंगे पहले कि क्या कहना चाह रहा है, क्या हमने करना है, क्या prove करना है। Is equal to square of the ratio, ratio किनका, उनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का, तो इनकी इसकी कोरस्पॉन्डिंग साइड ये और इसकी ये, तो इनका रेशियो हो गया, इनके स्क्वायर का रेशियो, किनका रेशियो करना है अपने को, इनके स्क्वायर का रेशियो। देखो इनके स्क्वायर का रेशियो ऐसे लिख सकते हैं हम, ठीक है, इज इक्वल टू सिमिलर। अब आगे करेंगे, ए सी का स्क्वायर, इसके कोरस्पॉन्डिंग कौन सी, पी आर का square is equal to B C का स्क्वायर अपॉन क्यू आर का स्क्वायर, इनके स्क्वायर के रेशियो के इक्वल दिया हुआ है इस triangles का जो एरिया है उनका रेशियो, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ये शो करने के लिए हमें कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कर लेंगे हम, क्या कंस्ट्रक्शन कर लेंगे, ये जो ए है यहाँ से ये इस पर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे हम, क्या कर लेंगे यहाँ परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे, ए बी सी डी नाम ले लें, और आप कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो आप डॉटेड लाइन में कर लेंगे, देखिए। और ये मान लिया मैंने इसको क्या है, ये एम पॉइंट है, आप कुछ भी नाम ले लें इसको चाहे, ठीक है। अब ये भी इस पे परपेंडिकुलर है, यहाँ पे लिखेंगे ड्रॉ, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, ड्रॉ AD जो है वो परपेंडिकुलर है किस पे, BC पे, and, and PM perpendicular to QR। हमने ड्रॉ कर लिया। अब देखते हैं, देखो अब इसका सॉल्यूशन करेंगे, अब हम प्रूफ देखेंगे। क्या करेंगे इसका प्रूफ, देखो इसका प्रूफ देखते हैं। इसके प्रूफ देखें तो हमें क्या लाना है, एरिया ऑफ ए बी सी और एरिया ऑफ पी क्यू आर का रेशियो की बात हो रही है। तो अगर हम इनके एरिया की बात करें तो area of A B C upon area of P Q R की बात करें तो एरिया ऑफ ए बी सी, किसी ट्रायंगल, कोई ट्रायंगल है अपने पास और उसके एरिया की बात करें और उसमें अपने पास परपेंडिकुलर भी है, तो एरिया क्या होता है, one by two base into height, base into height से बोलते हैं ना हम, बेस इंटू हाइट। इसका बेस जो है इसका क्या है, बी सी। भाई एरिया क्या होता है ट्रायंगल का, बेस इंटू हाइट। हाइट का काम इसके लिए ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रखा है हमने, एडी कर रहा है upon one by two P Q R में बेस का काम कौन कर रहा है, Q R into P M कर रहा है। परपेंडिकुलर का काम ठीक है, हाइट का वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो गया। अब हमने क्या लाना था कि लाना था एरिया ऑफ ए बी सी और पी क्यू आर का रेशियो जो है वो इनके स्क्वायर आना चाहिए। ये देखो यहाँ पे B C upon Q R आ रहा है, B C upon Q R नहीं चाहिए हमें, इनका क्या चाहिए, स्क्वायर। इट मीन्स हमें क्या करना पड़ेगा, जो ये A D upon P M है, अगर हम इस A D upon P M को इक्वल शो कर दे B C upon Q R के, तो हम A D upon P M को रिप्लेस कर देंगे B C upon Q R से, तो ये बन जाएगा B C square upon Q R square, तो ये प्रूव हो जाएगा। अब ये देखो कि ये ए डी और पी एम को हम इनसे रिप्लेस करेंगे, ए डी और पी एम को जब रिप्लेस करेंगे तो इसके लिए हम क्या कर लें, इसके लिए देखो क्या करेंगे। सबसे पहले तो देखो हमें ये रिजल्ट जो दिया हुआ है इसमें यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिख लेते हैं हम सिंस ट्रायंगल ए बी सी जो है वो सिमिलर है किसके, ट्रायंगल पी क्यू आर के सिमिलर है। तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हैं कि इनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो जो है A B, therefore A B, यहाँ लिखेंगे therefore A B upon P Q का रेशियो इक्वल होगा B C upon Q R के इक्वल होगा A C upon P R के। यहाँ पे क्या है ये आप लिख सकते हैं, ये क्या है, ये ट्रायंगल क्या थी, सिमिलर थी, तो ये क्या है कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो जो है, ratio of, ratio of corresponding, corresponding sides of similar triangle, similar triangle भाई वो क्या रहता है, इक्वल रहता है। Ratio of corresponding sides of similar triangle, इनका रेशियो क्या है, सेम रहेगा, <clears throat> ठीक है। Similar triangle are equal, यहाँ इक्वल लिख दें, आर इक्वल, इक्वल रहता है। तो यहाँ पे बात करें, अब हम क्या करेंगे इसके अंदर, ये जो ट्रायंगल है ए बी डी, देखो ए डी आ रही है ना, ए डी और पी एम आ रहा है, आ रहा है, तो हम क्या कर लेंगे इसके लिए, हम इस ट्रायंगल को और इस ट्रायंगल को क्या करते हैं, सिमिलर शो करते हैं। देखिए क्या करते हैं, इस ट्रायंगल को हम लेते हैं कौन सी triangle, triangle A B D and triangle P Q M. P Q M को हम क्या कर रहे हैं, हम सिमिलर, सिमिलर शो कर रहे हैं। अब सिमिलर शो कर रहे हैं तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पर बात करें इनको सिमिलर प्रूव करने की, तो ये जो एंगल ये वाला दिख रहा है अपने को, मैं यहाँ पे इसको angle A D B is equal to angle P M Q क्या है, 90 डिग्री है, 90 डिग्री ईच, हर एक 90 डिग्री के हैं भाई, ठीक है। अब सिमिलर प्रूव कर रहे हैं ना हम इसको, और यहाँ पे इस एंगल, ये एंगल जो है ये तो ठीक है, हो गया। अब बात करें यहाँ पे देखो, हमें क्या गिवन है कि ये भाई, अ, सिमिलर है, और हम कर रहे हैं इन दोनों को क्या सिमिलर शो, इन दोनों को सिमिलर कर रहे हैं, और गिवन क्या है कि ए बी सी पूरी सिमिलर है पी क्यू आर के। तो हमें ये भी पता है इस वाली ट्रायंगल में एंगल बी जो है, एंगल बी वो इक्वल होगा किसके, एंगल क्यू के। क्यों इक्वल होगा, क्योंकि पूरी बड़ी ट्रायंगल ए बी सी जो है वो सिमिलर दे, दी हुई है पी क्यू आर के, triangle, triangle P Q R के सिमिलर दी हुई है, तो इसका कोरस्पॉन्डिंग एंगल हो गया भाई ये और ये कोरस्पॉन्डिंग एंगल हो गए ना ये। तो देखो यहाँ पे एंगल, दो एंगल इक्वल आ गए इस ए बी डी के, तो बोलेंगे therefore by angle angle criterion से, क्राइटेरियन से ट्रायंगल, कौन सी triangle, triangle A B D is similar to triangle P Q M. ये ए बी डी किसके सिमिलर प्रूव हो गई, पी क्यू एम के सिमिलर प्रूव हो गई। अब ये सिमिलर हो गई तो देखिए क्या होगा, ए बी का रेशियो किसके साथ, देयरफॉर हम लिख देंगे ए अपॉन में पी क्यू का इक्वल होगा इसकी फर्स्ट टू, इसकी फर्स्ट टू, इसकी लास्ट टू, बी डी का क्यू एम के साथ लास्ट टू, लास्ट टू का रेशियो, और फर्स्ट और थर्ड का ए डी अपॉन में पी एम के साथ, ये इक्वल होंगे। ये आप लिख सकते हैं ये सेम बात यहाँ पे कि ये, ये यहाँ सेम लिख देंगे आप कि ratio of corresponding side of similar triangle are equal होते हैं, ठीक है। <clears throat> अब हम बात करें यहाँ पे, देखो ये हमने करना क्या है, हमने फाइनली करना क्या था कि जो A D upon P M अपने को नजर आ रहा है, इसको मैं चाहता हूं कि ये B C upon Q R बन जाए। ये क्या बन जाए, B C upon Q R बन जाए। तो देखो ए डी अपॉन में पी एम जो है, A D upon P M, आप अगर इस पूरी इक्वेशन को देखें, मान लिया इसको फर्स्ट नाम दे दें और इसको सेकंड नाम दे दें, आप इसको फर्स्ट नाम ले लें और इसको सेकंड ले लें, तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से बात करें, फ्रॉम यहाँ बात करें फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे देखो क्या क्या चीज इक्वल आ गई अपने पास। A B upon P Q, A B upon P Q equal है किसके, B C upon Q R के, B C upon Q R के, ठीक है। A B upon P Q equal है B C upon Q R के, इक्वल है ए सी अपॉन ए। यहां पर अगर आप देखें तो ये मैं हम प्रूव कर रहे थे, ये A D upon P M को टारगेट कर रहे थे कि इसको क्या लाना है, B C upon Q R. तो यहाँ पे देखो जब A B upon P Q equal है A D upon P M के, A B upon P Q equal है किसके, A B upon P Q equal इसके लिख लिया हमने, ये इक्वल है किसके, A D upon P M के। देखो A B upon P Q जो है वो किसके इक्वल है, A D upon P M के भी इक्वल है। तो हम इसको ये भी लिख सकते हैं कि ये इक्वल है A D upon P M के। आप समझ गए हैं कि ये हम लिख सकते हैं A B upon P Q किसके इक्वल है, A B upon P Q इधर भी है और इधर भी है, तो ये B C upon Q R के इक्वल है और A B upon P Q जो है वो A D upon P M के भी इक्वल है। तो ये हमने लिख लिया। यहां से देखिए तो ये दोनों इक्वल आ गए अपने, ये दोनों क्या आ गए, इक्वल, ये दोनों इक्वल आ गए, ये दोनों इक्वल आ गए। तो यहाँ पे फिर वापस चले जाएंगे तो लिखेंगे देयरफॉर एरिया ऑफ, इसको नाम ले लें आप, थ्री नाम ले लें, यूजिंग थर्ड, यहाँ पे लिखेंगे, बाद में लिख देंगे, यहाँ पे लिखेंगे area of A B C upon area of P Q R is equal to क्या होगा, B C upon Q R into में A D upon P M को रिप्लेस कर दिया हमने किससे, B C upon Q R से। क्यों? क्योंकि हम चाहते थे क्या प्रूव करना है, इनके स्क्वेयर्स का रेशियो। तो यहां पे लिख दें B C upon Q R, replace कर दिया, क्या यूज कर दिया, यूजिंग थर्ड, यहां लिख दें यूजिंग थर्ड। आपने इसको थर्ड नाम दिया है ना, इस इक्वेशन को थर्ड नाम दे दिया हमने। <clears throat> तो यहां से क्या आ गया, बी सी का स्क्वायर, बी सी का स्क्वायर अपॉन क्यू आर का स्क्वायर आ गया। तो इसका एरिया इसके इक्वल प्रूव हो गया, इसके इक्वल प्रूव हो गया ना। तो सिमिलरली देखो जब ये, ये जो बी सी अपॉन में क्यू आर है, जो B C upon Q R है, यहाँ देखो B C upon Q R इसके भी इक्वल है, तो इ-, जब इसके स्क्वायर का, उम, इनका जो रेशियो है वो इसके इक्वल आया, तो ये इसके इक्वल भी होगा और इसके इक्वल भी होगा, क्योंकि B C upon Q R जो है ये इन दोनों के इक्वल है ना, तो इनके स्क्वायर्स का भी रेशियो क्या होगा, इक्वल होगा। हाँ, तो हम लिख देंगे <clears throat> ये तो हो गया, देयरफॉर, देयरफॉर फाइनली क्या, area of A B C upon area of P Q R is equal to, हमने इसको प्रूव करके दिखा दिया ना, तो यहाँ पे लिखेंगे A B upon A B upon A B का स्क्वायर लिख दो, स्क्वायर अपॉन पी क्यू का square is equal to, is equal to A C square upon Q R, sorry P R का स्क्वायर, और is equal to B C square upon Q R का स्क्वायर। ओके स्टूडेंट्स, ये हमने प्रूव करना था, तो हमने देखो इसको प्रूव कर दिया है हमने, और तो ये दोनों भी क्या हो गए, प्रूव हो गए। किससे, इससे। भाई ये जब तीनों इक्वल हैं तो हम इनको भी लिख सकते हैं ना कि इनके स्क्वायर भी क्या होगा, इक्वल होगा। ओके स्टूडेंट्स, यही हमने शो करना था। आपको अगर मेरी वीडियो समझ आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।